नमस्कार दोस्तों, तो दोस्तों मैं अपने चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं जो Running से पहले exercise करनी चाहिए और क्या करनी चाहिए। तो दोस्तों इनको कहते हैं डायनेमिक stretching exercise. तो ये क्यों ज़रूरी है और क्यों करनी चाहिए? तो दोस्तों ये इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जब हम बॉडी को वार्म अप ही नहीं करेंगे तो इससे इंजरी आने का बहुत ज़्यादा खतरा रहता है। तो इसलिए हमें सबसे पहले बॉडी को वार्म अप करना चाहिए, तभी जाकर हम अच्छे से exercise कर पाएंगे। तो अब हम बताते हैं कि क्या है डायनेमिक exercise. तो देखो दोस्तों,
तो दोस्तों ये है फर्स्ट exercise. हम क्या करेंगे, अपर बॉडी से लोअर बॉडी तक करेंगे ये exercise. तो दोस्तों ये है सेकंड exercise. जो ये जितनी भी exercise है ये लगभग सभी की सभी stretching exercise है। तो दोस्तों ये है तीसरी exercise. इनसे करने से क्या होगा कि जो हमारी बॉडी है उसके अंदर स्ट्रेच आएगा। तो ये है फोर्थ exercise. तो क्या होगा कि हमारी इंजरी से हम इससे अच्छे से बचे रहेंगे। तो दोस्तों ये है फिफ्थ exercise. इनको अच्छे से होल्ड करना है, मतलब 5 सेकंड कम से कम होल्ड करो तो तभी इनका फ़ायदा है। तो दोस्तों ये है सिक्स exercise. आप बिल्कुल आराम से करना, इनको अंदर कोई स्पीड नहीं। तो ये है सेवन्थ exercise. ये आराम से इसलिए करनी है क्योंकि stretching हमेशा आराम से करते हैं। तो दोस्तों ये है एट्थ exercise. तो अब हम आपको दिखाते हैं एंगल बदल कर। तो ये इस प्रकार करनी है एट्थ exercise. तो अब आ गई ये जो है ये है नाइन्थ exercise आपकी। तब हम एंगल बदल कर दिखाते हैं। ये इस प्रकार पाँव को अच्छे से उठाना है बिल्कुल। तो अब आ गई आपकी 10th exercise. तो इसमें क्या करना है कि नॉर्मल थोड़े जंप करने हैं जिससे हमारी जो बॉडी है वो थोड़ा वार्म अप हो सके। तो ये थी exercise.
तो दोस्तों ये आपने करी डायनेमिक stretching exercise. अब आपको क्या करना होगा, 2 राउंड नॉर्मल जॉगिंग में वार्म अप के लेने होंगे। तो इससे आपकी बॉडी फुल वार्म अप हो जाएगी और इसके बाद आप अपना वर्कआउट कर सकते हैं। तो दोस्तों कैसी लगी वीडियो? अगर अच्छी लगे तो लाइक कर दें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दें और कमेंट में ये ज़रूर बताएं अगली वीडियो और किस चीज़ पर लेकर आएँ।